दो सर्वथा नवीन पुस्तकें मुझे अभी अभी प्राप्त हुई हैं। दोनों की प्राप्ति से मुझे विशेष प्रसन्नता और संतोष है, क्योंकि ये ऐसी पुस्तकें हैं जिनकी प्रतीक्षा मुझे थी, जिनकी अपेक्षा और आवश्यकता भी मुझे थी। अनेक पुस्तकें मुझे प्राप्त होती हैं, संस्कृत साहित्य से संबंधित, अन्य भाषाओं के साहित्य से संबंधित भी, अन्य भाषाओं की कविता, शायरी आदि की पुस्तकें भी मुझे प्राप्त होती रहती हैं। स्नेही जनों के अनुरोध को स्वीकार करके कभी कभी मैं उन पर कुछ कह भी देता हूँ, पर ये पुस्तकें ऐसी हैं जो सहेजने के योग्य हैं और उपादेय बहुत हैं मेरे जैसे लोगों के लिए, संस्कृत साहित्य के छात्रों, अध्यापकों, शोधार्थियों के लिए। पहली पुस्तक अर्वाचीन संस्कृत साहित्य है। श्रीधर भास्कर वर्णेकर के मराठी ग्रंथ का, प्रख्यात मराठी ग्रंथ का, शोध प्रबंध का हिंदी अनुवाद यह है। हिंदी अनुवाद डॉक्टर लीना लीना रस्तोगी ने किया है। बहुत बड़ा कार्य उन्होंने किया है। इस अनुवाद को, इस बड़े ग्रंथ के, विपुल काय ग्रंथ के सुंदर सुपाठ्य अनुवाद को हिंदी में प्रस्तुत करते हुए कविकुल गुरु कालिदास संस्कृत विश्वविद्यालय रामटेक से यह पुस्तक प्रकाशित है। इस विश्वविद्यालय के सम्मान्य कुलपति मधुसूदन मधुसूदन पेन्ना, जो इस विश्वविद्यालय की रजत महोत्सव ग्रंथमाला के प्रधान संपादक भी हैं और रजत महोत्सव ग्रंथमाला के अठारहवीं कड़ी में यह पुस्तक प्रकाशित हुई है। बड़ा प्रशंसनीय कार्य किया मधुसूदन पेन्ना जी ने भी अपने पूर्व कुलपति श्रीनिवास वरखेड़ी के द्वारा स्थापित श्रेष्ठ परंपराओं को आगे बढ़ाते हुए उन्होंने यह जो रजत महोत्सव ग्रंथमाला प्रकाशित करना का, करने का उपक्रम किया है और स्वयं वे योग्य विद्वान हैं।
उनको भी मैं इस अवसर पर बधाई देता हूँ, पर विशेष रूप से डॉक्टर लीना रस्तोगी का मैं अभिनंदन करता हूँ। वे हम लोगों के बीच में अत्यंत ही समादरणीय व्यक्तित्व हैं। पिछले पचास वर्षों से मैं उनको देखता आ रहा हूँ। एक तपस्वी व्यक्तित्व उनका रहा है और कितनी निष्ठा और अध्यवसाय से उन्होंने संस्कृत की सेवा का कार्य किया है। पत्रकारिता का कार्य हो, संस्कृत रंगमंच का कार्य हो, संस्कृत नाटकों के निर्देशन का कार्य हो, संस्कृतों, संस्कृत में मौलिक नाटकों की रचना का कार्य, मराठी रंगमंच के प्रयोग योग्य नाटकों का संस्कृत में अनुवाद और उनको प्रस्तुत कराना, और संस्कृत में सुंदर मुक्तकों की, गीतों की रचना का कार्य, पांडित्यपूर्ण कार्य, बहुमुखी व्यक्तित्व उनका रहा है। बहुभाषाविद वे हैं, हिंदी में, मराठी में, संस्कृत में, अंग्रेजी में, अबाध गति से उनकी लेखनी और वाणी प्रवर्तित होती रहती है। यह पुस्तक अर्वाचीन संस्कृत साहित्य श्रीधर भास्कर वर्णेकर जी का मराठी में जब प्रकाशित हुआ था, इसकी चर्चा होती रही है। यह आधुनिक संस्कृत साहित्य पर शोध की दृष्टि से एक प्रवर्तक कृति है और शोध कार्य कैसे किया जाना चाहिए इसका भी एक मानक यह प्रस्तुत करती है। विशेष रूप से आधुनिक संस्कृत साहित्य पर शोध कार्य कैसे किया जाना चाहिए। आचार्य वर्णेकर जी ने सारे भारत में घूम घूम करके संस्कृत साहित्य संबंधी जो जानकारियां प्राप्त की, उनको उन्होंने एक तो अपने संस्कृत वांग्मय कोश में उपस्थित किया, जो विराट कार्य है, और सत्रहवीं शताब्दी से बीसवीं शताब्दी तक के साहित्य का लेखा जोखा विविध विधाओं में उसकी सारी रचनाशीलता और शास्त्र परंपरा का लेखा जोखा प्रस्तुत करते हुए उन्होंने इस सुंदर सर्वांगीण ग्रंथ की रचना उस समय की थी। और उन्नीस उन्नीस सौ साठ ईस्वी तक, सत्रहवीं शताब्दी से 1960 ईस्वी तक के साहित्य का इसमें सांगोपांग वर्णन प्रस्तुत किया गया है। विशेष रूप से बदलते परिवेश में संस्कृत साहित्य के प्रयोजनों पर विचार वे करते हैं दूसरे अध्याय में। धार्मिक आश्रमों में संस्कृत शिक्षण की व्यवस्था, संस्कृत की सेवा कार्य जो किया जा रहा है, उसका उन्होंने अच्छा सर्वेक्षण किया है। दूसरी जो संस्कृत रचना की इस समय की समस्याएं हैं, अन्य भाषाओं के शब्दों का संस्कृतीकरण, आधुनिक युग से जुड़ी हुई वैज्ञानिक तकनीकी शब्दावली संस्कृत में निर्मित करना और संस्कृत साहित्य में जो राष्ट्रवाद आया, अध्याय सत्ताईसवें में उन्होंने इस पर चर्चा की है। और अनुवादिका ने अपने रदगत में इसकी प्रशंसा करते हुए कहा है कि इन सब बिंदुओं का मूलग्राही और सटीक विवेचन इस ग्रंथ को एक विशिष्ट ऊंचाई तक पहुंचाता है। 2020 में उन्होंने अनुवाद पूरा लगभग कर लिया था और अब यह प्रकाशित हो रहा है। बहुत प्रसन्नता की, प्रकाशित हुआ है, बहुत प्रसन्नता की बात है। यह ग्रंथ अब बहुत उपादेय हो गया है, मराठी में भी इसको हम लोग उलट पुलट करके देखा ही करते थे, इसकी आवश्यकता पड़ती ही थी। इकतीस अध्यायों का यह ग्रंथ जो है, आधुनिक संस्कृत साहित्य के जिज्ञासुओं के लिए, शोधकर्ताओं के लिए परम उपादेय ग्रंथ है। और इसके इकतीस अध्यायों में आधुनिक साहित्यिकों के प्रयोजन, महाकाव्य, साधुजनों के चरित्र, राजपुरुषों के चरित्र, राजस्तुति, क्लिष्ट काव्य, शास्त्रनिष्ठ काव्य, चंपू वांग्मय, संस्कृत साहित्य में इतिहास, शिवाजी महाराज की संस्कृत निष्ठा इत्यादि इत्यादि विषयों पर विचार है। नाटकों पर अठारहवां अध्याय है। मुक्तक काव्यों, गेय काव्यों पर बीसवें अध्याय में विचार किया गया है। गद्य साहित्य पर इक्कीसवें अध्याय में विचार किया गया है। अनुदित संस्कृत साहित्य पर भी वर्णेकर जी ने दृष्टिपात किया है। यह बड़ी बात है। और ग्रंथ सूचियाँ जो बनाई गई हैं, ग्रंथ सूचियाँ जो बनाई गई हैं, शब्दकोश जो संस्कृत में बनाए गए हैं, पत्रिकाएँ जो निकली हैं, उन सब पर भी 1960 तक के साहित्य का उन्होंने अच्छा विवेचन किया है। नवीन प्रवृत्तियाँ जो आधुनिक संस्कृत साहित्य की हैं, उन पर उन्होंने विचार किया है। हास्य रस पर, व्यंग्य पर, राष्ट्रवाद पर, और जो श्रेष्ठ बड़े ग्रंथकार हैं आधुनिक संस्कृत साहित्य के, जिनकी कृतियाँ कालजयी रचनाएँ बन सकती हैं, बनी हैं, ऐसे क्लासिक्स की रचना करने वाले कवियों पर अलग से दृष्टिपात उन्होंने किया है अध्याय अट्ठाईसवें में। और शास्त्र ग्रंथों पर भी उन्होंने जो आधुनिक काल के शास्त्र ग्रंथ हैं उनका विवेचन किया है। तो बड़ी महनीय कृति है और इसका हिंदी अनुवाद आ जाने से बड़ी सुविधा हिंदी जगत के शोधकर्ताओं को हो जाएगी। मुझे व्यक्तिगत रूप से बड़ी सुविधा हो जाएगी। इसके लिए मैं साधुवाद देता हूँ लीना रस्तोगी जी को विशेष रूप से। दूसरी यह पुस्तक भी लीना रस्तोगी जो रस्तोगी जी द्वारा लिखी गई है, संस्कृत में यह लिखी गई है। और साहित्य अकादमी की जो भारतीय साहित्य के निर्माता, makers of Indian literature series यह श्रृंखला है, उसके अंतर्गत सभी भाषाओं में साहित्य अकादमी भारतीय साहित्य के निर्माताओं पर बहुत सुंदर विनिबंध या मोनोग्राफ प्रकाशित करती रही है। ये सभी मोनोग्राफ बहुत उपादेय हैं। किसी भी महान साहित्यकार, शास्त्रकार, चिंतक का जो भारत की भाषाओं में जिसने सृजन किया है, उसका परिचय प्राप्त करने के लिए यह श्रृंखला बड़ी उपादेय है। इसमें प्रज्ञा भारती श्रीधर भास्कर वर्णेकर इस शीर्षक से लीना रस्तोगी जी ने यह मोनोग्राफ या विनिबंध लिखा है। और श्रीधर भास्कर वर्णेकर जी पर जितनी भी जानकारी अपेक्षित है वह एकत्र इसमें आ गई है। श्रीधर भास्कर वर्णेकर स्वयं बड़े तपस्वी व्यक्तित्व हैं हमारे बीच के, और प्रेरणा स्रोत वे रहे हैं अपने बाद की पीढ़ी के लिए। संस्कृत के आज़ाद शत्रु भी वे रहे हैं और बड़ा कार्य उन्होंने संस्कृत के लिए किया है। उनके संपूर्ण जीवन वृत्त का परिचय दिया है, उनका ब्रह्मचर्याश्रम, गृहस्थाश्रम, वानप्रस्थ, उनकी समाज सेवाएँ, सामाजिक कार्य और विशेष रूप से संस्कृत सेवाएँ, उनकी कई संस्थाओं का गठन, कई संस्थाओं में उनका संबंधित होना, उनका तो सब सुंदर लेखा जोखा आरंभ में प्रस्तुत किया ही है लीना जी ने। उनकी साहित्यिक कृतियों का विशद परिचय शेष अध्यायों में दिया है और उनके महाकाव्य, नाटक, शिवराज्योदय महाकाव्य, जो बीसवीं शताब्दी के सर्वश्रेष्ठ महाकाव्यों में से एक माना जाता है, उनके नाटकों, गीतिकाव्यों का लेखा जोखा प्रस्तुत किया है। हिंदी भाषा में जो उनकी कृतियाँ हैं, उनका भी परिचय दिया है। परिशिष्ट में पूरी ग्रंथ संपत्ति की सूची दे दी गई है वर्णेकर जी की, बिब्लियोग्राफी, संदर्भ ग्रंथ सूची भी दे दी गई है। तो यह यह पुस्तक श्रीधर भास्कर वर्णेकर जी की जीवन यात्रा का लेखा जोखा ही प्रस्तुत नहीं करती, बल्कि गहन अंतरंग रूप से उनकी रचनाशीलता के, उनके व्यक्तित्व, कृतित्व के ऐसे पक्ष उजागर करती है जो प्रायः नहीं जाने जाते हैं। जैसे उनकी योग साधना है, संगीत में उनकी गति, उनको सुनते हुए भी कभी गोष्ठियों में लगता था कि संगीत पर उनकी अच्छी पकड़ है, पर उस सब का विवरण किस प्रकार से उनकी साधना विविध पक्षी रही है, इसका विवरण इस पुस्तक में हमको प्राप्त होता है और यह भी एक संदर्भ ग्रंथ के रूप में बड़ी उपादेय पुस्तक है। वर्णेकर जी यूनेस्को द्वारा प्रायोजित अखिल भारतीय संस्कृत कथा स्पर्धा के आयोजक और परीक्षक रहे। अखिल भारतीय संस्कृत विश्व परिषद के संगठन मंत्री वे रहे 1955-56 में। संस्कृत भवितव्यम तो उनकी कीर्ति का अक्षय स्तंभ है, उसकी स्थापना उन्होंने की। अब यह साप्ताहिक पत्रिका के रूप में अभी भी नियमित निकल रही है और उनके पुत्र इसको निकालते हैं और उनका इस पत्रिका का, साप्ताहिक पत्रिका का 1950 से 1955 तक निरंतर संपादन भी करते रहे और और अन्य अनेक गतिविधियाँ उनकी रही हैं। इस सब का विवरण इस पुस्तक से प्राप्त हो सकता है। आधुनिक संस्कृत साहित्य की जो उपलब्धियाँ हैं, वे भी इस पुस्तक से जानी जा सकती हैं। विशेष रूप से वर्णेकर जी की मूल्य निष्ठा और ऋजुता, आर्जव और।
आर्ष व्यक्तित्व, इसका परिचय इस पुस्तक से सामने आता है। लीना रस्तोगी भी उनके संपर्क में रही हैं और जैसा उन्होंने उनको देखा, जाना, पहचाना, प्रामाणिक जानकारी के साथ में, संदर्भ के साथ में वर्णेकर जी का एक अध्ययन, उनके व्यक्तित्व का, कृतित्व का, जीवन का उन्होंने इस पुस्तक में प्रस्तुत किया है। दोनों ही पुस्तकों के लिए मैं प्रकाशकों को साधुवाद देता हूँ। लेखिका तो, अनुवादिका और लेखिका तो सर्वथा अभिनंदनीय है ही, और वर्णेकर जी के महनीय व्यक्तित्व की स्मृति कराने वाली ये पुस्तकें हैं। वर्णेकर जी के महनीय व्यक्तित्व की स्मृति कराने वाली ये पुस्तकें हैं, इसलिए सर्वथा हृदय निर्वध्य हैं। धन्यवाद।